मॉर्निंग, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, की हाल चाल है भाई लोग। मैं आपका दोस्त आपका भाई sujit kumar अपने इस यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों jssc परीक्षा में फिर से आपका स्वागत है। आज हम लोग समय और कार्य से रिलेटेड दूसरे वीडियो को पढ़ेंगे, जो कि इस वीडियो में हम लोग दस महत्वपूर्ण मैथ के क्वेश्चन रखे हैं, जो कि आने वाले jssc के प्रतियोगिता परीक्षा के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो इस वीडियो में हम लोग समय और कार्य के दूसरे टॉपिक यानी कि दूसरे वीडियो के बारे में हम लोग पढ़ेंगे, ठीक है। तो चलिए प्रश्न नंबर एक के साथ आरंभ करते हैं। तो इस वीडियो का जो पहला क्वेश्चन है वो है, किसी कार्य को ए उतने समय में कर सकता है जितने समय में बी और सी मिलकर उस कार्य को कर सकते हैं, ठीक है। तो मान लेते हैं कि ए जो है एक काम को मान लेते हैं कि एक्स दिन में कर सकता है, ठीक है। तो जब एक्स दिन में करेगा तो निकालेंगे कि एक दिन में वो कितना काम करेगा, तो एक दिन में वो एक बटा एक्स भाग काम का कर देगा, वो कर देगा, ठीक है। क्योंकि पिछले वीडियो में हम लोग दो नियम पढ़े हैं, उनमें से एक नियम का प्रयोग अभी कर रहे हैं, ठीक है। उसी प्रकार कि जितने समय में बी और सी मिलकर उस कार्य को कर सकते हैं, और सेम बी प्लस सी भी क्या कर रहे हैं कि एक्स दिन में काम कर रहे हैं, ठीक है। तो एक दिन में बी प्लस सी भी कितना करेंगे, तो एक दिन में बी प्लस सी भी एक बटा एक्स भाग को ही करेंगे, ठीक है। अब आगे क्वेश्चन बोला है कि यदि ए और बी इस कार्य को मिलकर दस दिनों में कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पास बोला है कि ए प्लस बी जो है मिलकर इस काम को दस दिन कर रहे हैं, ठीक है, दस दिन कर रहे हैं, यानी कि यहाँ से निकालेंगे कि एक दिन वो अगर काम करेंगे तो पूरा काम का एक बटा दस भाग को कर देंगे, ठीक है। अब उसी प्रकार आगे बोला है क्वेश्चन में कि अकेला जो है ए और बी मिलकर के दस दिनों में काम कर देंगे और सी अकेला उसे पचास दिन में कर सकता है, ठीक है। तो उसी प्रकार हम लोग सी का भी लिख लेंगे कि सी कितना दिन काम करता है, तो पचास दिन करता है, ठीक है। तो यहाँ से निकालेंगे कि आखिर एक दिन में सी कितना काम करेगा, तो काम का एक बटा पचास भाग एक दिन में काम वो कर देगा, ठीक है। तो अब क्या है आगे देखिए, बोला है क्वेश्चन में कि तो बताइए कि बी अकेला उस कार्य को कितने दिन में करेगा, मतलब बताना है कि बी अकेला उस काम को कितने दिन में करेगा, ठीक है। तो चलिए हम लोग इसको सॉल्व करने का प्रयास करते हैं। तो प्रश्न के अनुसार हम लोग इतना अभी तक लिख लिए, ठीक है। तो हम लोग क्या देखते हैं कि यहाँ से सबसे पहले देख लेंगे कि आखिर A plus B plus C जो है तीनों मिल गए कितना काम कर रहे हैं, ठीक है। तो देखिए यहाँ पास क्या हो जाएगा, हो जाएगा A plus B plus C equal to हम लोग लिख सकते हैं कि एक बटा दस भाग ए कर रहा है, एक बटा पचास भाग ए कर रहा है, यानी कि सी जो है एक बटा पचास कर रहा है और ए बी मिलकर के एक बटा दस कर रहा है, यानी कि एक बटा दस प्लस एक बटा पचास, ठीक है। यहाँ से क्या करेंगे, इसका एलसीएम ले लेंगे तो आ जाएगा कितना, पचास आ जाएगा।
अब जो होगा वो पाँच बार यानी कि पाँच एकम पाँच, एक बार में यानी कि एक, तो हो जाएगा पाँच एक छः, छः बटा पचास यानी कि तीन दूना छः और पच्चीस दूना पचास, तो यहाँ से क्या आ जाएगा तीन बटा पच्चीस, ठीक है। तो तीन बटा पच्चीस भाग यहाँ से आ गया, ठीक है। अब इसी तीन बटा पच्चीस हम लोग क्या लिख सकते हैं कि ये जो है तीन बटा पच्चीस भाग कर रहे हैं तो दिन में बदलना होगा तो पच्चीस ऊपर चल जाएगा, यानी कि पच्चीस बटा तीन दिन में समय, यानी कि पच्चीस बटा तीन दिन का समय लेंगे, ठीक है। तो अब हम लोग क्या करेंगे, अब आगे देख लेंगे उसी प्रकार कि आखिर जो है वो A plus B plus C, अभी इसमें देखेंगे कि कितना काम कर रहे हैं, ठीक है। तो देखिए A plus B plus C मिलकर कितना काम कर रहे हैं, तो एक बटा एक्स ए और बी मिलकर कर रहा है, ठीक है, और बी और सी मिलकर भी एक बटा एक्स कर रहा है, यानी कि एक बटा एक्स इसको भी हम लिख सकते हैं, ठीक है। तो इसका एलसीएम ले लेंगे तो आ जाएगा एक्स आ जाएगा, और यहाँ से इसको जोड़ देंगे तो एक एकम एक, एक एकम एक, यानी कि दो बटा एक्स भाग यहाँ से आ गया, ठीक है। तो दो बटा एक्स भाग आ गया तो इसको हम लोग लिख सकते हैं कि एक्स बटा दो दिन, ठीक है। तो एक्स बटा दो इसको दिन लिख सकते हैं, ठीक है। तो अब यहाँ से क्या आ गया कि यहाँ पास देखिए यही एक्स बटा दो दिन का जो मान आया है वो यहाँ पास पच्चीस बटा तीन दिन आया था, ठीक है। तो यहाँ से हम लोग रख लेंगे कि एक्स बटा दो दिन बराबर आया था अभी पच्चीस बटा तीन दिन आया था, ठीक है। तो चलिए इसको क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कर देते हैं, तो क्या आ जाएगा, तो ये जो है थ्री एक्स हो जाएगा और पच्चीस दूना क्या हो जाएगा, पचास हो जाएगा, यानी कि एक्स इक्वल टू जब हम लोग मान निकालेंगे तो आ जाएगा पचास बटा में तीन आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से क्या आ गया, एक्स इक्वल टू पचास बटा में तीन आ गया। तो देखिए अब हम लोग क्या करेंगे, जब x का मान आ गया पचास बटा तीन तो हम लोग यहाँ से b अकेला उस काम को कितने दिन में करेगा, इसका मान निकालेंगे, ठीक है। तो देखिए यहाँ पास लिखेंगे कि b अकेला, b अकेला उस कार्य को एक दिन में करेगा, ठीक है, एक दिन में, एक दिन में करेगा, ठीक है। तो जब एक दिन में करेगा तो उसमें से क्या हो जाएगा कि a plus B और माइनस यदि a कर देंगे, ठीक है, तो यहाँ से b का मान निकल जाएगा और a का मान यहाँ पास क्या आया है, तो a का मान हमारे पास आया है पचास बटा में तीन, ठीक है। A का मान क्या आया हमारे पास, a का मान जो आया है वो आया है पचास बटा में तीन, ठीक है। तो यहाँ से जब हम लोग पचास बटा में तीन इसका मान निकाल लेंगे तब यहाँ से b का मान आ जाएगा। तो देखिए यहाँ से क्या हो जाएगा कि यहाँ से हो जाएगा एक बटा में दस किसका मान है, ए का मान है, और यहाँ से क्या हो जाएगा एक बटा में एक्स किसका मान है, तो बी का मान है, ठीक है। तो एक बटा में यहाँ से दस इसको लिख सकते हैं और इसका जो ए का मान जो है ये माइनस लिख सकते हैं यहाँ से तीन बटा में पचास, ठीक है। यही एक बटा एक्स का मान है तीन बटा पचास, तो तीन बटा पचास यहाँ से लिख लिए, ठीक है। अब यहाँ से हम लोग दस और पचास का एलसीएम ले लेंगे तो क्या आ जाएगा, तो एलसीएम लेंगे तो पचास ही आ जाएगा, ठीक है। अब ये क्या हो जाएगा, पाँच बार में यहाँ से पाँच एकम पाँच और यहाँ से तीन एकम तीन, तो हो जाएगा यहाँ पास हो जाएगा दो बटा में क्या हो जाएगा, पचास हो जाएगा। काटेंगे तो पच्चीस, यानी कि एक बटा पच्चीस भाग को करने में करेंगे तो कितना समय लगेगा, अब पच्चीस ऊपर चल जाएगा तो ये दिन हो जाएगा, यानी कि पच्चीस दिन का समय लगेगा, ठीक है। तो इसका जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है, या उसको तीन बोल सकते हैं। चलिए अब हम दूसरे नंबर के प्रश्न को सोल्व करने का प्रयास करते हैं। दूसरे नंबर का क्वेश्चन है कि ए और बी एक काम को तीस दिनों में पूरा कर सकते हैं, बी और सी उसी काम को चौबीस दिनों में पूरा कर सकते हैं और सी और ए बीस दिनों में कर सकते हैं उस काम को पूरा। यदि वे सभी मिलकर दस दिन काम करें और फिर बी और सी काम छोड़कर चले जाएं तो शेष काम को जो ए है कितने दिनों में पूरा करेगा, ठीक है। तो हम लोग प्रश्न के अनुसार चलते हैं। तो यहाँ से क्या हो जाएगा कि जो ए प्लस बी है वो तीस दिनों तक काम कर रहे हैं, ठीक है, यानी कि तीस दिनों में काम समाप्त कर देंगे, और बी प्लस जो सी है वो चौबीस दिनों में काम समाप्त कर सकते हैं, ठीक है, और जो सी प्लस ए है वो इसे बीस दिनों में समाप्त कर सकते हैं। तो यहाँ से इसका एलसीएम ले लेंगे तो हो जाएगा एक सौ बीस, एक सौ बीस जो है तीस के पढ़ाई में चार बार में आ जाएगा और इसका जो है पाँच बार में आ जाएगा और यहाँ से छः बार में आ जाएगा, यानी कि उन लोगों का कुल क्षमता क्या है, पंद्रह आ गया, ठीक है। तो उन लोगों का जब कुल क्षमता पंद्रह आ गया तो यहाँ से लिख सकते हैं कि ए प्लस ए टू और यहाँ पास टू बी, यहाँ से टू सी, यानी कि टू यहाँ से कॉमन ले लेंगे तो हो जाएगा A plus B plus C equal to क्या हो जाएगा पंद्रह, यानी कि A plus B plus C बराबर क्या हो जाएगा पंद्रह बटा दो हो जाएगा, यानी कि उन तीनों का जो कुल क्षमता हो जाएगा वो हो जाएगा पंद्रह बटा दो, ठीक है। अब देखिए ये तीनों मिलकर क्या हो रहे हैं, पंद्रह बटा दो क्षमता के साथ दस दिन तक काम कर रहे हैं। तो यहाँ लिखेंगे कि तीनों A plus B plus C साथ में, साथ में दस दिन तक काम करेंगे, ठीक है। तो दस दिन तक जब काम करेंगे तो हो जाएगा क्षमता है पंद्रह बटा दो और काम कर रहा है दस दिन, यानी कि पाँच से काट देंगे दो बार में इसको तो दस हो जाएगा, यानी कि पंद्रह पच्चीस पचहत्तर, ठीक है। तो पचहत्तर काम को कर दे रहे हैं, यानी कि टोटल काम था एक सौ बीस और कर दे रहे हैं पचहत्तर काम को, तो यहाँ से कर लेंगे एक सौ बीस माइनस का पचहत्तर, ठीक है। तो जब एक सौ बीस में से अब पचहत्तर को घटाएंगे तो यहाँ से आ जाएगा पैंतालीस, यानी कि पैंतालीस काम जो है अब शेष रह गया है। तो शेष काम को अब अकेला कौन करेगा, तो प्रश्न बोला था कि शेष काम को पूरा करने के लिए ए अकेले काम करेगा, ठीक है। तो अब बताना है कि ए अकेला अब उस काम को आखिर कितना दिन में अब पूरा करेगा, ठीक है। तो हम लोग को यहाँ तीनों का क्षमता पता था, इसलिए तीनों से हम लोग काम को निकाल दिए कि दस दिन तक काम किया तो पचहत्तर काम कर दिया। लेकिन अब ए से निकालना है तो हम लोगों को सबसे पहले ए की क्षमता ज्ञात करना होगा। तो चलिए देख लेते हैं यहाँ से ए प्लस, इसीलिए A plus B plus C equal to हम लोग लिख सकते हैं कि पंद्रह बटा दो, ठीक है। अब देखिए बी और सी की क्षमता क्या था, तो बी और सी की क्षमता क्या था, पाँच था, ठीक है, तो यहाँ से अभी क्या करेंगे कि ए इक्वल टू लिख सकते हैं पंद्रह बटा दो, इधर प्लस में था तो उधर जाएगा तो माइनस हो जाएगा, क्या हो जाएगा, माइनस में पाँच हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ से हम लोग क्या करेंगे, बटा में कुछ नहीं तो एक है, एलसीएम ले लेंगे तो हो जाएगा दो। ठीक है, तो हो जाएगा पंद्रह एकम पंद्रह और पाँच दूना दस, यानी कि ए इक्वल टू आ जाएगा पाँच बटा में दो आ जाएगा, यानी कि ए की क्षमता जो है वो कितना हो जाएगा, ए की क्षमता हो जाएगा पाँच बटा में दो। ठीक है, तो हम लोग जानते हैं कि कुल काम बटा कुल क्षमता होता है। ठीक है, कुल काम बटा कुल क्षमता होता है। तो कुल काम कितना शेष रह गया है, तो शेष काम जो है पैंतालीस रह गया है, तो इसको लिख सकते हैं पैंतालीस, क्षमता क्या है पाँच बटा दो है, दो ऊपर चल जाएगा तो उसके साथ मल्टीप्लाई यानी कि पैंतालीस दूना नब्बे हो जाएगा और पाँच से डिवाइड करेंगे तो अठारह बार में, यानी कि ये जो है शेष काम को अठारह दिन में क्या कर देगा, समाप्त कर देगा। यानी कि जो इसका जो सही आंसर होने वाला है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, जो हो जाएगा बिल्कुल सही आंसर। ठीक है, अब हम लोग तीसरे नंबर प्रश्न को सोल्व करने का प्रयास करेंगे। तीसरा नंबर प्रश्न है कि ए एक काम को 18 दिन में पूरा कर सकता है और बी उसी काम को ए से आधे समय में पूरा कर सकता है, वे दोनों एक साथ मिलकर काम करेंगे तो काम का कितना भाग पूरा कर सकते हैं। ठीक है, तो पूछा है कि एक दिन में काम का कितना भाग पूरा कर सकते हैं। ठीक है, तो चलिए हम लोग इस प्रश्न को भी सोल्व करेंगे। तो ए जो है काम करने के लिए कितना समय ले रहा था, अठारह दिन का, और बी बोला है कि ए से आधा, यानी कि ये नौ दिन का समय ले रहा था। एलसीएम लेंगे तो अठारह हो जाएगा, अठारह जो काम रहेगा अठारह आदमी एक दिन में कर देगा और नौ आदमी अठारह काम को दो दिन में कर देगा, यानी कि इनका जो क्षमता आ जाएगा वो कुल क्षमता यहाँ से तीन आ जाएगा। ठीक है, और बोला है कि ए प्लस बी जो है साथ में काम कर रहे हैं। ठीक है, ए प्लस बी साथ में काम कर रहे हैं और यहाँ से बोला है कि एक दिन में कितना भाग वो काम करेंगे। ठीक है, तो एक दिन में काम का काम का कितना भाग करेंगे, काम का कितना भाग करेंगे। ठीक है, तो देखिए यहाँ से हो जाएगा कि कुल कार्य या काम बटा कुल क्षमता। ठीक है, तो उन दोनों का जो उन सबों का कुल काम कितना था अठारह, कुल क्षमता क्या है तीन है, तो यहाँ से आ जाएगा छः, यानी कि छः दिन, यानी कि यदि साथ में काम करेंगे तो छः दिन काम करेंगे। तो क्वेश्चन ने पूछा है कि एक दिन में वो कितने भाग काम करेंगे, तो हम लोग हम लोग को पता है कि यदि वाई दिन कोई काम करता है तो एक दिन के पूछेगा तो हो जाएगा एक बटा में वाई, यानी कि छः दिन काम करता है तो एक दिन का पूछा है कि एक दिन में एक दिन में कितना काम करेगा तो हो जाएगा एक बटा में छः भाग, यानी कि काम का एक बटा छः भाग एक दिन में कर रहा होगा, तब छः दिन में काम पूरा हो जा रहा होगा। ठीक है, तो अब हम लोग चौथे नंबर प्रश्न को सॉल्व करेंगे।
चौथा नंबर क्वेश्चन है कि जितनी देर में बी जो काम करता है ए उतनी ही देर में उसका आधा काम करता है, ठीक है। और बी अके, बी अकेला उस काम को 12 घंटे में करता है, तो ए और बी साथ मिलकर कितने दिन में काम करेंगे आपको ये बताना है, ठीक है। कितने घंटे का समय उन दोनों मिलकर के लेंगे, ठीक है। तो यहाँ प्रश्न बोला है कि बी का एक घंटा, ठीक है, बी का एक घंटा का जो काम है, का काम है वो कितना है, तो एक बटा बारह, यानी कि टोटल काम यहाँ दिया था कि बारह घंटे काम किया है, ठीक है। तो बारह घंटा जब वो काम किया है तो एक घंटा में कितना कर रहा होगा, तो एक बटा बारह, ठीक है। तो एक बटा बारह, बारह भाग यहाँ से आ जाएगा एक घंटा में। अब जो है आगे बोला है कि ए एक घंटा में कितना काम करेगा, तो ए का एक घंटा, ठीक है, ए का एक घंटा का काम तो हो जाएगा, प्रश्न बोला था कि आधा, ठीक है, यानी कि एक बटा बारह का आधा काम वो कर देता है, ठीक है, यानी कि एक बटा चौबीस भाग वो काम का करेगा, ए करेगा, ठीक है, और बी एक बटा बारह भाग काम करेगा। तो प्रश्न बोला था कि ए और बी साथ मिलकर कितने घंटा काम करेंगे, ठीक है। तो हम लोग यहाँ से लिख सकते हैं कि इसीलिए जब ए प्लस बी दोनों मिलकर काम करेंगे तो आखिर वो काम एक घंटा में कितना काम कितना भाग कर देंगे, ठीक है। तो निकालेंगे कि ए प्लस बी का एक घंटे का एक घंटे का काम, तो यहाँ से निकाल लेंगे कि ए प्लस बी का एक घंटे के काम, तो एक है एक बटा बारह जो कि बी का है और एक बटा चौबीस जो है कि ए का है। तो यहाँ से इसका एलसीएम ले लेंगे तो हो जाएगा चौबीस, दो बार में यानी कि दो एकम दो और एक एकम एक, यहाँ से आ जाएगा तीन बटा में आ जाएगा चौबीस, यानी कि काट देंगे आठ बार में तो हो जाएगा एक बटा में आठ, ठीक है। तो यहाँ से हो जाएगा एक बटा में आठ। अब जो बोला है कि ए और बी उसी काम को पूरा करने में, मतलब एक दिन में क्या कर रहा है, एक दिन में ए प्लस बी जो है दोनों मिलकर के काम का एक बटा आठ भाग कर रहा है। तो यहाँ से क्या हो जाएगा, एक दिन में इतना, यानी कि आठ दिन में क्या कर देगा, टोटल काम को पूरा कर देगा। तो हो जाएगा आठ दिन कार्य करने का समय वो आठ दिन का लेगा, ठीक है। अब हम लोग पांचवें नंबर क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। पांचवें नंबर क्वेश्चन है कि बी किसी काम को जितने समय में करता है उसके एक बटा छः समय में आधा काम करता है, ठीक है। तो उसके जो एक बटा छः समय में आधा काम करता है, यदि काम को पूरा करने के लिए दोनों का कुल जो यहाँ पास ए जो है उसके एक बटा छः आधा काम करता है, तो दोनों को कुल दस दिनों लगते हैं, ठीक है। तो बी अकेला उस काम को कितने समय में करेगा ये आपको बताना है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पास क्या है कि ए है और बी है, ठीक है। तो बी बी जो मान लीजिए कि एक काम कर रहा है, तो ये जो है यहाँ पास दिया गया था कि आ, दस दिनों का समय लगता है काम को पूरा करने के लिए, ठीक है। तो यहाँ से सॉरी छः दिनों का समय लगता है। तो यहाँ से क्या है कि आधा काम करता है तो एक बटा दो काम प्रतिदिन कर रहा है और छः दिन तक काम कर रहा है, ठीक है। तो यहाँ से हो जाएगा कि यहाँ से हो जाएगा, यहाँ से इसको काटेंगे तीन, यानी कि तीन अनुपात एक में क्या हो रहा है, काम यहाँ से हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ से क्या हो जाएगा कि दस दिन तो काम कर रहा है, तो इसका अगर कुल क्षमता निकालेंगे तो तीन प्लस एक आ रहा है, यानी कि इन दोनों का क्षमता जो हो जाएगा क्या हो जाएगा, चार हो जाएगा, ठीक है। ए प्लस बी का क्षमता क्या हो जाएगा, चार हो जाएगा। तो ए प्लस बी का जब क्षमता चार हो जाएगा, अब क्वेश्चन बोला है कि सॉरी यहाँ पास दस ही था, तो दस दिनों का समय लगता है काम को पूरा करने के लिए, यानी कि चार चार क्षमता से, ठीक है, चार के क्षमता से दस दिनों तक अगर काम करेगा तो चार दहा चालीस, यानी कि चालीस टोटल काम होगा, तभी क्या हो जाएगा कि चार की क्षमता से दस दिनों तक काम करेगा, ठीक है। तो यहाँ से बोला है कि बी अकेला, ठीक है, बी अकेला उस काम को कितना दिन में करेगा, तो बी अकेला कितना दिन में करेगा, तो बी की क्षमता क्या है, यहाँ से एक है, टोटल काम क्या आया है तो चालीस, तो यहाँ लिखेंगे कि कुल कार्य बटा में क्या हो जाएगा, कुल क्षमता, ठीक है। तो कुल कार्य बटा कुल क्षमता यानी कि चालीस टोटल काम है, क्षमता क्या है, एक है, तो कितने समय लग जाएगा, तो चालीस दिन का समय क्या हो जाएगा, लग जाएगा। तो इसका जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन, ठीक है। चलिए अब हम लोग नेक्स्ट प्रश्न में चलते हैं। छठे नंबर प्रश्न है कि एक आदमी चालीस दिन में दो घंटा काम करके तीस काम करता है, तो दूसरा आदमी बीस दिन, ठीक है, कितने घंटे काम करे कि साठ काम करेगा। तो इसको हम लोग फार्मूला बनाएंगे, यानी कि एम वन यानी कि आदमी जो पहला आदमी है, ठीक है, डी वन यानी कि जो शुरू का समय ले रहा है, और एच वन यानी कि पहला आदमी के द्वारा जितना घंटा काम किया जा रहा है डेली, और डब्ल्यू वन यानी कि जितना काम पहले व्यक्ति के द्वारा किया जा रहा है। उसी प्रकार है एम टू यानी कि दूसरा आदमी, डी टू यानी कि कितने दिन तक काम कर रहा है डेज, और एच टू यानी कि कितने घंटे काम कर रहा है, और डब्ल्यू टू यानी कि कितना टोटल काम उसके द्वारा किया जा रहा है, ठीक है। तो हम लोग इसी पर पुट कर दिए हैं कि एक आदमी जो है चालीस दिन यानी कि चालीस दिन लिख दिए हैं, दो घंटा काम कर रहा है, तो डी टू के एच टू के जगह पर दो रख दिए। अब टोटल काम क्या कर रहा है तीस यानी कि काम को नीचे रख दिए डब्ल्यू वन की जगह पर। उसी प्रकार दूसरा जो आदमी है वो क्या कर रहा है कि बीस दिन काम कर रहा है, बीस दिन घंटे पता नहीं है तो आवर की जगह पर आवर लिख दिए हैं, और जो है क्या कर रहा है वो साठ काम कर रहा है, ठीक है, तो साठ लिख दिए हैं यहाँ से। तो हम लोग यहाँ से क्या करेंगे कि सिंपली इसको बीस से क्या करेंगे, साठ को तीन बार में कट कर देंगे, ठीक है, और जो है एक जीरो से एक जीरो कट कर देंगे, ये तीन से ये तीन को कट कर देंगे, तो यहाँ से क्या आ जाएगा, तो एच टू बराबर यहाँ से आठ आ जाएगा, यानी कि यहाँ से एच बराबर आठ घंटे का समय ले लेगा, ठीक है, तो एच बराबर फाइनली आठ घंटे का समय यहाँ से ले लेगा। अब हम लोग अगले नंबर के क्वेश्चन को सोल्व करेंगे।
सातवें नंबर क्वेश्चन है कि एक जमीन का दो बटा पाँच भाग छः दिनों में, ठीक है, तो दो बटा पाँच लिख लिए, छः दिनों में किया जा रहा है उस काम को, और बी जमीन का एक बटा तीन भाग दस दिनों में काट सकता है, तो एक बटा तीन यहाँ पास लिख लिए। अब देखिए ए और बी एक साथ काम करे तो चार बटा पाँच भाग जमीन को कितने दिन, यानी कि चार बटा पाँच भाग का यहाँ से निकालना है कि कितने दिनों में जमीन की कटाई हो जाएगी। तो देखिए इस प्रश्न को हम लोग करने के लिए सबसे पहले सिंपली हम लोग मान लेते हैं कि कोई संख्या जो है वो दो बटा पाँच और तीन बटा पाँच, यानी कि कोई ऐसा संख्या लेंगे जो कि पाँच और तीन दोनों से कटने वाला होगा। तो पाँच तिया पंद्रह, तो पंद्रह जो है दोनों से कटने वाला है, तो हम लोग सिंपली पंद्रह ले लिए हैं। तो माना कि कोई कार्य जो है वो पंद्रह है, ठीक है, तो पंद्रह कार्य मान लिए हैं, तो पंद्रह कार्य को जब दो बटा पाँच भाग किया जा रहा है तो इसे करने के लिए पाँच तिया पंद्रह यानी कि तीन दूना छः यानी कि छः भाग लग जाएगा, ठीक है। उसी प्रकार तो ए बराबर छः भाग आ गया, तो छः दिनों में क्या कर देगा यहाँ से, तो छः दिनों में यहाँ से बारह भाग और ए और बी मिलकर करेंगे, ठीक है, क्योंकि वो दो दिन कर रहे हैं। तो उसी प्रकार यहाँ से बोला है कि पंद्रह का तीन बटा चार भाग, सॉरी चार बटा पाँच भाग करना है। सबसे पहले बी का निकाल लेंगे, तो यहाँ पास बोला है कि बी जो है पंद्रह का एक बटा तीन भाग कर रहा है, तो यहाँ से पाँच के तीन के पढ़ाई में पंद्रह जो है पाँच बना जाएगा, तो बी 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 का क्या हो जाएगा, पाँच भाग जो है दस दिनों में कर रहा है, यानी कि बी की क्षमता निकालेंगे तो पाँच बटा दस यानी कि एक बटा दो, ठीक है। अब यहाँ से क्या क्या कर देंगे हम लोग कि ए का जो हम लोग भाग निकाले थे अब हम लोग इसको में जोड़ देंगे, तो ए का जो यहाँ से क्षमता आ गया वो कितना था एक, और बी का एक बटा दो, यानी कि जोड़ेंगे तो तीन बटा दो आ जाएगा। और टोटल काम क्या था यहाँ से, तो कुल काम जो है वो बारह था, और जो बी का कुल क्षमता था, सॉरी इन दोनों का जो कुल क्षमता था ए प्लस बी दोनों का तीन बटा दो था, तो दो ऊपर जाएगा तो मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो हो जाएगा बारह दूनी चौबीस, और ये क्या हो जाएगा तीन से काटेंगे उसको तो हो जाएगा आठ, यानी कि आठ दिनों का समय लेगा। एट नंबर क्वेश्चन है कि ए और बी किसी काम को बारह दिनों में कर सकते हैं, बी और सी उसी काम को पंद्रह दिनों में कर सकते हैं, तथा सी और ए उसी काम को बीस दिनों में कर सकते हैं। ए बी तथा सी साथ में काम करेंगे तो काम को कितने दिनों में खत्म करेंगे ये बताना है, ठीक है। तो देखिए ए प्लस बी बारह दिनों तक काम करेंगे, ठीक है, और बी प्लस सी साठ दिनों में वो का, चार दिनों में सॉरी पंद्रह दिनों में काम करेंगे, सी और ए उस काम को बीस दिनों में करेंगे। तो तीनों का जब बारह का पंद्रह का बीस का एलसीएम लेंगे तो साठ हो जाएगा, यानी कि बारह व्यक्ति साठ काम को पाँच दिन में कर देंगे, पंद्रह व्यक्ति साठ काम को चार दिन में कर देंगे, बीस व्यक्ति साठ काम को तीन दिन में कर देंगे। यहाँ से कुल क्षमता अगर जोड़ा जाए तो हो जाएगा पाँच चार नौ और तीन बारह, यानी कि कुल क्षमता क्या हो जाएगा बारह, ठीक है। तो यहाँ से देखिए ए ए दो बार आ गया यानी कि टू ए, बी बी दो बार आ गया यानी कि टू बी, और सी सी दो बार आ गया यानी कि टू सी, यानी कि टू को जब कॉमन लेंगे तो अंदर A plus B plus C बचेगा और बराबर यहाँ पास क्या है बारह है, तो दो से जब इसको बारह को काट देंगे तो छः बार यानी कि A plus B plus C का मान क्या आ जाएगा छः आ जाएगा। तो कुल काम बटा कुल क्षमता कर देंगे, यानी कि कुल काम क्या है साठ है, कुल क्षमता क्या आ गया छः, तो जब इसको काटेंगे तो दस दिनों में काम क्या हो जाएगा समाप्त हो जाएगा, ठीक है। तो इसका जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन।
नौवां नंबर का क्वेश्चन है कि ए एक काम को चार घंटे में कर सकता है, बी और सी इसी काम को तीन घंटे में कर सकता है तथा ए और सी दो घंटों में कर सकता है। तो बी अकेला इस काम को कितने दिन में करेगा आपको ये बताना है। तो देखिए ए जो है अकेला चार घंटों में, बी और सी तीन घंटों में, ए और सी दो घंटों में। तो यहाँ से इन सबों का एलसीएम लेंगे तो बारह जाएगा। चार व्यक्ति क्या करेंगे, बारह घंटा बारह काम को तीन दिन में कर सकते हैं, तीन व्यक्ति बारह काम को चार दिन में कर सकते हैं, दो व्यक्ति बारह काम को छः दिन में कर सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ से बोला है कि बी अकेले उस काम को कितने दिन में करेगा। तो देखिए ए का यहाँ से क्षमता क्या आ जाएगा, तीन आ गया, और ए प्लस सी का क्षमता क्या आ गया यहाँ से छः आ जाएगा। तो जब हम लोग ए का मान यहाँ से तीन रख देंगे तो सी बराबर क्या आ जाएगा, सी बराबर यहाँ से तीन आ जाएगा। ठीक है, उसी प्रकार यहाँ दिया गया है कि बी प्लस सी का क्षमता क्या है, चार है। देखिए बी प्लस सी का क्षमता क्या है, चार। ठीक है, और सी का क्षमता हमारे पास क्या आया था अभी, तीन आया था। तो सी की जब तीन रख देंगे तो बी बराबर क्या आ जाएगा यहाँ से, बी बराबर यहाँ से आ जाएगा चार माइनस तीन, यानी कि बी बराबर यहाँ से आ जाएगा एक। ठीक है, चार में से जब तीन घट जाएगा तो बी बराबर क्या आ जाएगा, एक। अब देखिए कुल काम क्या है, तो कुल काम जो है वो बारह है और कुल जो क्षमता है वो क्या है, तो कुल क्षमता जो है एक है। तो बारह काम है और एक क्षमता है, यानी कि बारह घंटों का समय उस काम को करने में लगेगा, यानी कि इसका जो ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही हो जाएगा। उसी प्रकार जो दसवें नंबर का क्वेश्चन है वो कुछ इस प्रकार है कि ए और बी ए और बी किसी काम को क्रमशः पंद्रह दिनों में तथा बी दस दिनों में ख़त्म कर सकते हैं। उन्होंने तीस हज़ार में एक कार्य को करने का ठेका लिया, तो कुल राशि में से ए का हिस्सा जो होगा कितना होगा आपको बताना है कि ए को कितना परसेंट मिलेगा। ठीक है, तो ए जो है पंद्रह दिन काम करता है, बी जो है दस दिन काम करता है, एलसीएम लेंगे तीस हो जाएगा, यानी कि जो ये इसका जो है पंद्रह व्यक्ति तीस काम को दो दिन में कर सकता है, दस व्यक्ति तीस काम को तीन दिन में कर सकता है। ठीक है, तो यहाँ से जो हो जाएगा क्या हो जाएगा कि इन दोनों का जो क्षमता हो रहा है वो हो रहा है दो प्लस तीन, यानी कि दो प्लस तीन अनुपात में हो रहा है, यानी कि उन दोनों का जो क्षमता हो जा रहा है वो पाँच क्षमता हो जा रहा है। ठीक है, और पैसा क्या ले रहा है तो तीस हज़ार, यानी कि पाँच रेशियो में क्षमता है, पैसा ले रहा है तीस हज़ार, तो एक रेशियो को निकालेंगे तो तीस बटा में पाँच यानी कि छः हज़ार, यानी कि जब यहाँ से क्या हो जाएगा एक रेशियो, ठीक है, जब एक रेशियो का मान क्या हो जाएगा छः हज़ार। ठीक है, तो यहाँ से देखिए ए का कितना आया था तो दो रेशियो, तो दो से गुना कर देंगे तो हो जाएगा छः दूनी बारह। ठीक है, तो इसका जो आंसर हो जाएगा वो बारह। तो आज का वीडियो इतना ही, मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।